सो हे गाइस, कुछ देर पहले मैंने एक और वीडियो डाला था oxygen OS 11 OnePlus Nord के लिए, तो उसमें दोस्तों आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिखाया। तो दोस्तों मैं आप लोगों के लिए लेके आ गया हूं कि आप अब जो है उस फाइल को कैसे अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं ईजिली। दोस्तों आप उस वीडियो की तरह इस वीडियो को भी आप लाइक कीजिए और हमको आप सपोर्ट करके इस चैनल को आप जो है ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को आपको बतलाते हैं कि कैसे आपको स्टेप बाई स्टेप आप लोग जब ये डाउनलोड कर लिए हैं तो आप इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर आपने अभी तक इसको डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक के डिस्क्रिप्शन में जाइए और जाने के बाद आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों बहुत सारे लोग के साथ ये जो प्रॉब्लम आ रहा है कि जब वो सेटिंग में जा रहे हैं लोकल अपग्रेड तो यहाँ पे कोई फाइल ही नहीं दिखा रहा है। तो दोस्तों आप लोग को करना क्या है, अपने फाइल में चल जाना है और फाइल को ओपन करते हुए जहां से आपने इसको डाउनलोड करके रखा है, चाहे वो कोई सा भी ब्राउजर है, वहां से आप लोगों को इसको जो है कट कर लेना है। मतलब कट करने का इसको आप जो है कट कर लीजिए और उसके बाद आपको क्या करना है, स्टोरेज में आके यहाँ से नीचे में ले जाके इसको जो यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपका जो है अपग्रेड में एक जो है यहाँ पे आ जाएगा, जिससे आप आसानी से इसको जो है अपडेट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों रुकिए, अभी आपको ये अपडेट नहीं करना है। कुछ बातों का आपको ख्याल करना है, जैसे कि यहाँ पे अभी आप देख रहे हैं बैकअप का। तो दोस्तों आप यहाँ पे अपना जो भी है उसको यहाँ पे बैकअप ले लेना है। आप कैसे लेना है दोस्तों, इसके लिए आप इस आई बटन पे जाइए, वहाँ पे आप लोग को ये जो है वीडियो मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे आएंगे और सिस्टम अपडेट में जाने के बाद आप यहाँ पे सेटिंग में और यहाँ पे लोकल अपग्रेड में जाना है। उससे पहले दोस्तों आप यहाँ पे देख ले कि आपका बैटरी भी जो है 75% से ऊपर हो, ताकि आपके नोट में कोई यहाँ पे तकलीफ नहीं हो। उसके बाद आपको इस पर जो है क्लिक कर देना है और वेट करना है कि ये जो है टाइम कितना देर ले रहा है, क्योंकि दोस्तों ये जो फाइल है ये 2.75 या 3 GB का है, तो इसमें आप लोग को अपडेट होकर में थोड़ा ना थोड़ा टाइम तो यहाँ पे लगेगा ही। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को आप कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपको आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। यहाँ पे जब ये हो जाए तो आपको सिंपली इसको जो है रिबूट कर देना है। यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ था कि आपका जो है इंस्टॉलेशन यहाँ पे कंप्लीट हो गया है और नए फंक्शन के लिए आप इसको जो है रीस्टार्ट कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप लोग को घबराना नहीं है। दोस्तों मैं यहाँ पे डर गया था कि हमारा फ़ोन जो यहाँ पे ऑन ही नहीं हो रहा है, लेकिन दोस्तों आप लोग यहाँ पे 30 से 40 सेकंड आपको वेट करना है, आपका फ़ोन यहाँ पे जो है रिबूट होगा और उसके बाद ये जो ऑप्शन है ये इसको भी ऑन होने में आपको यहाँ पे थोड़ा सा जो है टाइम लग जाएगा। तो आप अपने दिल पे हाथ रख ले, किसी के यहाँ पे ब्रेक नहीं होगा। तो यहाँ पे देखेंगे आपका फ़ोन जो है यहाँ पे ऑन हो चुका है और हमने यहाँ पे जो पासवर्ड अपने फ़ोन में डाला था वो यहाँ पे आप पहले जो है ये मांग रहा है, तो मैंने इसको ऑन कर दिया हूँ। और यहाँ पे देखेंगे आपका जो है फ़ोन is starting लिख किया है। दोस्तों मैंने इसको चलाया हूँ और ये जो है फ़ोन अब जो है बहुत यहाँ पे खतरनाक लग रहा है सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस से। तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे अभी जो है एप्लीकेशन यहाँ पे लोड नहीं हुआ है, तो हम थोड़ा सा यहाँ पे इंतजार कर लेते हैं। और उससे पहले अगर यहाँ पे देखेंगे तो वो भाई नोटिफिकेशन बार जो है पूरा यहाँ पे चेंज कर दिया गया है और इसको जो है सैमसंग UI की तरह यहाँ पे कर दिया गया है। हालांकि ये जो है सैमसंग UI से थोड़ा सा हट के है, लेकिन ज़्यादातर जो यहाँ पे ऑप्शन दे रहा है ये यहाँ पे जो है सैमसंग की तरफ से आया है। तो यहाँ पे दोस्तों मैं ले चलता हूँ आपको सेटिंग में, और सेटिंग में ले जाने के बाद आपको यहाँ पे बताऊँगा कि क्या हो रहा है। उससे पहले आप यहाँ पे देखिए जो भी एप्लीकेशन है ये यहाँ पे अप्लाइंग हो रहा है और ये जो है बूट के बाद यहाँ पे सही से इसको जो है कस्टमाइज कर रहा है। इसके बाद यहाँ पे अगर आप सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे अगर अबाउट फोन में जाएंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे OnePlus Nord है 8 128 GB variant, और यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे Oxygen OS 11 और यहाँ पे जो है बीटा वाला जो मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो सिक्योरिटी पेज जो है वो दिसंबर का हो गया है और आप जो है यहाँ से पूरा डिटेल को आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये स्मूथिंग का जो भी यहाँ पे प्रोसेस है वो बहुत ही अच्छा है, क्योंकि दोस्तों ये भी 60 हर्ट्ज पे मैंने इसको रखा हूँ। और उसके बाद यहाँ पे जो है मेन यहाँ पे आता है वो कस्टमाइजेशन में, तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे कि बहुत तरीका का यहाँ पे कस्टमाइजेशन आ गया है। अब दोस्तों इसका जो है पूरा आप लोग को फाइनल वीडियो कल या परसों आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि वो जब भी मैं वीडियो बनाऊँ तो आपके पास आ जाए और आपको यहाँ पे लगे कि हाँ भाई आपने कुछ कमाल किया है। दोस्तों इस वीडियो को आप कर दीजिएगा लाइक, और इसको जब आप यहाँ पे कर दीजिएगा सेव तो उसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि आपका जो भी यहाँ पे फेस है वो आप यहाँ पे देखेंगे कि बहुत ही अच्छा यहाँ पे दिखेगा, just like always on display के साथ। लेकिन दोस्तों आप लोग यहाँ पे घबराइए नहीं, क्योंकि इसमें ऑलवेज ऑन का डिस्प्ले आप लोग को मिल गया है। और उससे पहले जब भी आप यहाँ पे लॉक को खोलेंगे आपका जो कैमरा लाइटिंग इफेक्ट है वो भाई आप विदाउट एप्लीकेशन भी अब यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए दोस्तों आपके पास जो है ये बहुत दिन से चर्चा में था जो AOD का, वो यहाँ पे मिल गया है। और यहाँ पे एक और हम लोग को फंक्शन मिला है। अब ये सब का आप लोग को मैं यूज एक और वीडियो में आप लोग को करके दिखाऊंगा। आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हो चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपको आने वाले सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्दी ही पहुंच जाए। होप आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तब तक के लिए। जय।